राजसान सरकार के ग्रह मंत्राले के निदेशानुसार पूलिस महानिदेशक कारले द्वारा राज्ज में 15 मई से 15 जून तक बच्चों के लिए एक विशेश अभ्यान आपरेशन मिलाप का संचालन किया जा रहा है इस अभ्यान में गुमशिदा नावालिक बच्चों की तलाश भिख्षा बृत्ती बालश्रम और बंधुआ मज़ूरी में लिप्त बच्चों को छड़ा कर उनके पुनरवास की विस्था की जा रही है सोंबार को मानो तसकरी यूनिट ने देहली गेड़ चोकी के प्रभारी भवरलाच शर्मा की सूचना पर गैश्थाना अंतरगत लौंगया महले से पिछले एक साल से आरी तारी का काम कर रहे पंधरा बालश्रमिकों को मुक्तिकर आया मानो तसकरी विभाग के सी आई अश्रुक चोधरी ने बताया कि मस्जिद के पास बंगाल निवासी मुहमत कुर्बान पांस से ग्यारा साल तक के नावालिक बच्चों से कम दंखा में रात दिन आरी तारी का काम करवाता है सूशना मिलने पर मैं पुलिस जापते पहुंचकर बालश्रम करते वे 15 बालश्रमिकों को मुक्तिकर आकर मालिक बंगाल निवासी मुहमत कुर्बान के खिलाफ 89 जेजे एक्ट 2015 और 34 आई पीसी एक्ट के तहत मुकदमा दर्सकर कानूनी कारवाई अमल में लाई जा रही है पास दिल्ली गेट इन्चो की परभारी अपने तुबाउन लाज जी शरमा की सूचना पर ये अपने लोंग एलाके में मस्जिद के पास मुहमत कुर्बान का मकान है जहां पर बाल मजदूर एक साल से काम कर रहे हैं जिनकी उमर तकरीबन 5-7 कोई 10-11 ऐसे इनकी उमराभी हैँ इस कि मिलाव चल दा हुआ कारव कर ते的कां डूर निवान किस्टे काम करते हैं स्राडियों में मीना खारी काम करते इंट काँज्द के पर पर पाप कड़र ले है और बव क्लफ़ीमा को scratch को जयाई हो Celtic test ऐब भाबे अ marksिशित कारवाई के दौरान एक बार श्रमिक ने कैमेरे के सामने बताया कि आरितारी के काम के बदले मालिक एक महीने में 4,000 रुपे देता है और खाना खिलाता है मगर महीने भर रात दिन काम कराता है और फैक्टरी में बंधक बना कर रखता है कर रखता है कर रखता है